हेलो एवरीवन, आप सबके सेशन में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस सेशन में बात करने वाले हैं RBI Assistant 2022 का। जी हाँ, तो RBI Assistant 2022 की बात जो हम कर रहे हैं वो फाइनली जो है आपका एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और जो है फाइनली आपको पता चल चुका है कि 950 वैकेंसीज इसमें हैं और आपका एक कंप्लीट डिटेल्स जो RBI Assistant से रिलेटेड होना चाहिए वो डिटेल्स जो है आपके सामने आ चुका है। ठीक है, तो बच्चे काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे RBI Assistant की वैकेंसी कब आएगी, क्योंकि सभी लोग जाना चाहते हैं आरबीआई में। आरबीआई में जो है सभी लोग जाना चाहते हैं, आरबीआई में जो है सभी लोग चाहते हैं कि उसमें आरबीआई में हमें जॉब मिले। तो आपको एक कंप्लीट डिटेल्स जो है आपको यहाँ पे सामने आ चुका है। एक बार मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर दूँ, उसके बाद जो है इसके आ, किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए, किस तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए, उसके बारे में हम जो है एक बार डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो RBI Assistant का जो एग्ज़ाम जो है आपका किस तरीके से नोटिफिकेशन वो 17 फरवरी 2022 को आ गया और आपका जो ऑनलाइन स्टार्ट, जो अप्लाई ऑनलाइन स्टार्ट है वो 17 फरवरी 2022 से स्टार्ट है और फॉर्म की जो लास्ट डेट है फिलिंग की वो है एट्थ मार्च 2022, मतलब सेवनटीन्थ फैब से लेके आपका कब तक चलना है, एट्थ मार्च 2022 तक चलना है। ठीक है, और जो आपका प्रीलिम्स का जो एग्ज़ाम डेट है, RBI Assistant प्रीलिम्स का एग्ज़ाम डेट है वो twenty six and twenty seventh of March 2022 का है। और RBI Assistant का जो मेंस का एग्ज़ाम है वो मेंस का इन्होंने मंथ दे रखा है कि मई 2022 में होगा, डेट अभी इन्होंने अनाउंस नहीं किया है, वो भी कुछ टाइम में ये अनाउंस कर देंगे। तो आपको डेट की फिक्र नहीं करनी है, आपको ये सोचना है कि मई में एग्ज़ाम होगा। प्रीलिम्स का एग्ज़ाम जो है ट्वेंटी सिक्स्थ और ट्वेंटी सेवेंथ मार्च को आपका होना है, तो अभी से आपको तैयारी में लग जाना है, अभी से आपको प्रिपरेशन में लग जाना है और बहुत अच्छे से तैयारी करनी है, बहुत मेहनत से तैयारी करनी है, क्योंकि ऑनेस्टली बताऊं तो बहुत लोग लग चुके हैं, बहुत लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं और जो है काफ़ी लोग जो है पूछ रहे हैं कि किस तरीके से और अपने आप को बेटर करें और किस तरीके से अगर हमें और अच्छे करना है, परफॉर्म करना है, all over all pan India में जो है पूरे पैन इंडिया में अपने आप को कम्पीट करना है, तो कैसे हम किस तरीके से अपने आप को प्रिपेयर करें। ठीक है, तो इससे रिलेटेड हम बात करेंगे। उससे पहले जो है मैं आपको बता दूं कि एक और चीज़ है कि सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ होती है कि RBI Assistant में जो हमें जॉब मिलने वाली है तो इसमें सैलरी कितनी मिलेगी, तो एक बार सैलरी पे भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो जो एक ग्रॉस सैलरी बनेगी ना आपकी, क्योंकि यहाँ पे सारा बेसिक पे पे वगैरह लिखा हुआ है आपका, आप डिटेल्स में यहाँ पे पढ़ सकते हैं, अलाउंसेस हैं ढेर सारे। और तो फाइनली जो एक ग्रॉस जो सैलरी बनेगी आपकी वो बनेगी forty five thousand every month में। ठीक है, लेकिन आपको जो इन हैंड बनेगा पीएफ वगैरह कुछ इस तरीके से कटने उटने के बाद जो है वो बनेगा आपका फोर्टी थाउजेंड के आसपास। ठीक है, ये आपका जो है पर मंथ आपका जो है बनेगा।
तो ये एक सैलरी है, इंटरेस्टिंग है, आपको एक लुभाने वाली जो एक सैलरी है। और आरबीआई तो यार नाम ही काफ़ी है कि आरबीआई में अगर जाना है और असिस्टेंट की वैकेंसी है तो सभी लोग जाना ऑब्वियस है, जाना चाहेंगे, ठीक है। अब एक बार इसका एग्ज़ाम पैटर्न, किसके एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि आपको एग्ज़ाम फाइनली देना है। तो प्रीलिम्स की बात करता हूँ तो इसमें तीन सेक्शंस हैं, इंग्लिश और आपका क्वांट और जो है रीजनिंग है। इसमें जो है इंग्लिश में थर्टी क्वेश्चन पूछने जाने हैं, क्वांट में थर्टी फाइव और रीजनिंग में थर्टी फाइव, बीस बीस मिनट का आपका सारा पेपर होना है। तो सिक्सटी मिनट्स का फाइनली पेपर होगा, आपको हंड्रेड मार्क्स के जो है आपके क्वेश्चन जो है पूछे जाने हैं प्रीलिम्स में, ठीक है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। कैसे पढ़ना है इसके बारे में अभी हम डिटेल में जो है डिस्कस करने वाले हैं। मेंस में क्या है, मेंस में आपका सेम इंग्लिश आएगा, क्वांट आएगा, रीजनिंग आएगा, कंप्यूटर और जनरल अवेयरनेस आपको पूछा जाएगा। सब में जो है चालीस चालीस क्वेश्चंस जो है रहेंगे और आपका एक ड्यूरेशन जितना होना चाहिए, यहाँ पे ड्यूरेशन एक मेंशन है, वन थर्टी फाइव मिनट्स का पेपर होगा आपका और जो है दो सौ क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। ये है मेंस का एग्जाम पैटर्न, ठीक है। अब इसको किस तरीके से हम बेटर करें, किस तरीके से अपने आप को जो है पूरे पैन इंडिया पे जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ में कम्पीट करने के लिए अपने आप को तैयार करें, अपनी गलतियों को कैसे सुधारें, कहाँ पे हम गलती कर रहे हैं कैसे पहचानें और बेटर किस तरीके से और करें, कितने किस तरीके से हम इसको और ज़्यादा करें। अगर मुझे, मैं कहता हूँ कि मुझे सौ नंबर में मेरे पचास आ रहे हैं या मेरे पचपन आ रहे हैं अभी स्कोर, उसको हम साठ सिक्सटी कैसे करें, सिक्सटी फाइव कैसे करें, सेवेंटी कैसे करें, अपने स्कोर को और कैसे बढ़ाएं। जो पैन इंडिया में सबसे बेहतर स्कोर कर रहा है, जो टॉपर्स है, उसको उसके लेवल में मैं किस तरीके से अपने आप को देख रहा हूँ, मैं कहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा हूँ, इन सब चीज़ों के बारे में जानने के लिए <clears throat> आपको क्या करना है कि आपको RBI Assistant Assistant Prime 2022 Prime में अपने आप को इनरोल करना है और यहाँ से जो है अपने अपनी प्रैक्टिस और बेहतर करनी है और अच्छे अच्छे तरीके से आपको करनी है। RBI Assistant 2022 दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी टू जो प्राइम है ये क्या है, तो इसमें जो है आपको प्रीलिम्स और मेंस दोनों की टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी। टोटल जो आपका टेस्ट मिलेगा वो 55 प्लस जो है आपके टोटल टेस्ट मिलेंगे। इसमें प्रीलिम्स भी मिलेगा आपको, मेंस भी मिलेगा, मतलब प्रीलिम्स की भी तैयारी और साथ में मेंस की भी तैयारी, ठीक है। प्रीलिम्स में क्या मिलेगा आपको, पंद्रह जो है फुल लेंथ मॉक मिलेंगे, ठीक है, ये सारे लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड होंगे। फिफ्टीन जो है आपका सेक्शन वाइज टेस्ट होगा, पाँच रीजनिंग, पाँच क्वांट और पाँच इंग्लिश का। और साथ साथ जो है आपको RBI Assistant प्रीलिम्स के जो है मेमोरी बेस्ड पेपर होंगे दो हज़ार बीस और दो हज़ार सत्रह के, तो ये आपका मेमोरी बेस्ड पेपर भी आपको मिलेगा इसमें। और मेंस में क्या मिलेगा, तो टेन फुल लेंथ मॉक मिलेंगे, फिफ्टीन सेक्शन वाइज टेस्ट मिलेगा और जो है RBI Assistant मेंस का जो मेमोरी बेस्ड होगा दो हज़ार बीस और दो हज़ार सत्रह का।
तो अब बताओ इससे बेस्ट क्या होगा। आपको फुल लेंथ मॉक भी मिल रहा है, सेक्शन वाइज टेस्ट भी मिल रहा है और प्रीवियस ईयर का जो मेमोरी बेस्ड पेपर है वो भी आपको यहाँ पे मिल रहा है, प्रीलिम्स और मेंस दोनों के, ठीक है। अब आपको साथ में हम ई बुक्स भी आपको इसमें हम प्रोवाइड करेंगे बैंकिंग अवेयरनेस का, और साथ साथ आपको स्टैटिक अवेयरनेस का जो हम यहाँ पे ई बुक्स भी हम आपको इसमें प्रोवाइड करने वाले हैं। और साथ साथ अब एक, एक और चीज़ है इसमें जो बेटर क्या है, सबसे अच्छा चीज़ क्या है कि ये आपका इंग्लिश मीडियम में भी टेस्ट होगा, हिंदी मीडियम में भी होगा। वीकली करंट अफेयर्स भी हम आपको देंगे, कब से, जुलाई 2021 से जून 2022 तक। आपका डिटेल सॉल्यूशन भी इसमें होगा, आप इसको चाहें तो ऐप पे भी दे सकते हैं और साथ में हमारे स्टोर पे, वेब पे भी इसको आप दे सकते हैं, ठीक है। और आपको साथ साथ इसमें एनालिसिस डिटेल में आपको मिलेगा कि ऑल इंडिया रैंक आपके कितने आ रहे हैं, टॉपर्स के साथ आप कैसे कम्पीट कर रहे हैं, जो आपको स्टार्टिंग में आपको बता रहा था, सभी कुछ यहाँ पे डिटेल आपको देखने को मिलेगा, ताकि आप अपने आप को एनालाइज कर पाएंगे कि मैं कहाँ पे स्टैंड कर रहा हूँ और मुझे कितने अच्छे तरीके से और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। अब मैं इसका इसका जो है अपलोडिंग प्लान भी दिखा देता हूँ। प्रीलिम्स का जो फुल लेंथ का यहाँ पे अपलोडिंग प्लान दिया हुआ है, क्योंकि आपका एग्जाम जो है, एग्जाम डेट आपका आउट हो चुका है, तो यहाँ पे हमने एक अपलोडिंग प्लान दिखा दिया है, आप अपनी स्क्रीन पे जो है इसको देख सकते हैं। मॉक वन से लेके मॉक फिफ्टीन तक का जो है यहाँ पे हमने एक अपलोडिंग प्लान यहाँ पे दे दिया है। सेम उसी तरीके से मेंस का भी अपलोडिंग प्लान हमने यहाँ पे दे दिया है। और मेंस का ऐसा नहीं है कि प्रीलिम्स एग्जाम के बाद जो आपका ये अवेलेबल होगा, नहीं, मेंस का भी फुल लेंथ मॉक जो है हम पैरेलली प्रीलिम्स के साथ में हम आपका पैरेलली जो है मेंस का देते रहेंगे, क्योंकि मेंस की भी तैयारी अभी से स्टार्ट आपको करनी है। तो आपको यहाँ पे जो है मेंस का भी फुल लेंथ मॉक अभी से ही जो है आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब जो है, अब चीज़ है कि यहाँ पे आपको ये कितने का मिलेगा, क्या कॉस्ट पड़ेगा इसमें इनरोल करने के लिए, तो आपको एक रिजनेबल प्राइस जो है मैं आपको बता रहा हूँ, रिजनेबल प्राइस में जो है आपको यहाँ पे आप अपने आप को इनरोल कर सकते हैं। वो क्या है, यहाँ पे प्राइस अगर आप देख रहे होंगे तो ये प्राइस है आपका, ये प्राइस आपको पड़ेगा पाँच सौ रुपये, फाइव जीरो नाइन, यहाँ पे फाइव डबल नाइन इसका प्राइस है, लेकिन आपको एक डिस्काउंट मिलेगा। फिर यहाँ पे आपको ये कूपन कोड है, ये कूपन कोड आपको अप्लाई करना है। कूपन कोड अप्लाई करने के बाद जो है आप जो है आपको एक डिस्काउंट मिलेगा पंद्रह परसेंट का, और आपको जो एक प्राइस पे करना पड़ेगा फाइव जीरो नाइन का, ठीक है। तो I guess जो है आपको समझ में आया होगा कि ये आ, ये जो स्टडी, ये जो एक टेस्ट सीरीज है RBI Assistant Prime, ये आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है, आपको इसमें ज़रूर इनरोल करना चाहिए। इन केस अगर आपको कोई क्वेरी होती है, कुछ पूछना है अगर आपको, तो ये एक मेल आईडी है, इस मेल आईडी पर आप हमें मेल कर सकते हैं, या नीचे जो है वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप जो है अपने आप को कमेंट कर सकते हैं। और इसका जो कहाँ से आपको परचेज़ करना है, कहाँ से इनरोल करना है, इसका डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक भी दिया रहेगा। आपको मेल आईडी है blogger at the rate Adda twenty four seven dot com, इस पर जो आप हमें मेल कर सकते हैं। आपके सारी क्वेरी का सारे सारे जो भी जितने भी क्वेरी होंगे सभी का आंसर हम जरूर करेंगे, ठीक है। तो ये था आज का सेशन में। अब एक बार हाँ एक चीज़ और है कि मैं आपको ये भी दिखा दूं कि किस तरीके से आपको परचेज़ करना है। तो आपको जो है विजिट करना है Adda twenty four seven dot com. ये विजिट करने के बाद जो है आपको क्या करना है, यहाँ थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद अगर आप देखेंगे RBI Assistant का ना एक एग्जाम टैब जो है यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे ढेर सारे जो है आपको प्रोडक्ट्स दिखाई देंगे, लेकिन आपको जो है क्योंकि टेस्ट सीरीज आपको परचेस करनी है तो RBI Assistant Prime 2022 ये जो है बाइलिंगुअल जो है आपका यहाँ पे अवेलेबल है। और अगर आप सिर्फ प्रीलिम्स का लेना चाहते हैं तो प्रीलिम्स का भी जो है यहाँ पे टेस्ट अवेलेबल है, ठीक है। बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि प्राइम लो, क्योंकि आपको यहाँ पे थोड़ा एक काफ़ी रीजनेबल प्राइस मिलेगा। और आप सभी जानते हैं कि अब आपको प्रीलिम्स और मेंस दोनों क्लियर करना है, तो मेरे हिसाब से ये आपके लिए बेटर होगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आगे यहाँ पे आने के बाद व्यू ऑफर्स पे क्लिक करने के बाद व्यू ऑफर्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक मेल आईडी, आप अपना मेल आईडी डाल देना। यहाँ पे यहाँ पे एक मेल आईडी आपको डालना पड़ेगा और यहाँ पे फैब फिफ्टीन है, इसको अप्लाई करेंगे तो आपका जो प्राइस है 509 हो गया। और आगे कंटिन्यू करके इसको आप आगे परचेस फाइनली कर सकते हैं। आप इसको ऐप से भी परचेस कर सकते हैं। ऐप पे आपको थोड़ा सा और सस्ता पड़ जाएगा, वहाँ पे कॉइन्स यूज़ करने का होता है, कॉइन्स यूज़ करेंगे तो आप थोड़े से और सस्ते में इसको आप एक रीजनेबल प्राइस में इसको परचेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था आज का सेशन। I guess जो है आप सभी को पसंद आया होगा। और बिना वेट किए जो है RBI Assistant Prime में अपने आप को इनरोल करें और अपना जो है एग्ज़ाम अच्छे तरीके से तैयार करें। हाँ, Adda247 की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं हैं आपको इस एग्ज़ाम के लिए। और कोई कोई दिक्कत हो, इस ईमेल आईडी आपको दिया गया है, इस मेल इस पे जो है आप हमें ज़रूर मेल करें। Thank you, all the best.